वेलकम टू माई चैनल कबुत्तर जिनिजान में आपका स्वागत है अल्ला के रह्मुकरम से और आपकी दुआव के साथ आपकी किल्वत में इम्रान कान साम नेम हमारे मनोज भाई दोस्तों मनोज भाई आपको कबुत्तर का शोग कराएंगे अब आपकी दोस्तों के सारे चैनल पर मिलेगा आपको देखने के लिगे विजन इतना होना चाहिए तो ब्रेडर कबुत्तर का वजन कितना होना चाहिए हमारा मनोज भाई दिखाएंगे कोई कुपुत्तर चेक कराओ दोस्तों देखो ऐसी वीडियो में चलता रहेगा दिखत कितना बजन होगा क्बूतर का कोई बजनी होता उडए वाला जो है कवरे नहीं चलता नहीं नहीं यए औरcr आते हैं औरहे हैं इतना होना चाहिए कि यह दूबतर कर वुजन कि इतना होना चाहिए यह इस। जो टका बजन को चाहिए छब उड़ता है यार जब उड़ता है वुधुतर को बना लेता है उपना बना लेता आपना लेता है इसी क्यों चल रही है यह लोगहाँ कहतें कि विद्र को बनाँ इस विद्र जो ब्रोट पाकस्तान में जितने भी कालसरे उड़ रहे हैं तो उनका बजन देख लो आप अब ट्याटी पतला हो गया 35 वाले हो गया वह 25 परसेंट उससे भारी होता है आप वह भी उड़ रहे हैं तो यहीं तो है कि पुत्रों में कोई बात नहीं है कि उड़ेगा अच्छा पिर ऐसे लोगों ने ऐसे उस्तादोंने अफ़ाग क्यों फिला रख की है अगर वह 25 ग्राम का भी होगा नहीं उड़ेगा उस्ताद लोगों ने ऐसी अफ़ाग क्यों आ रखी उन्होंने कि हां यार कभूतर का वजन इतना होना चाहिए और जब नॉर्मल उड़ान होती है या पक्की उड़ान होती है या बाजी के टैम कभूतर के इंदर इतना बाज़ में निकल जाते हैं और एक गेडा निकाते हैं अगीगत है अगीगत है और बाजा बाज़े ऐसा है कि चूणी के सुरू मुह में फद जागी गर्दन उसके पूरा उड़ेगा पूरा उड़ेगा तो यह फिर ऐसा ब्रहम क्यों फिलाया उस्तादों ने वैसे ही बत कि और आए जिए बहुत बढ़िया है यह बहुत बढ़िया है यह वाला कुपुल्तर आल आप इसके पर यहاं तक जाते हैं तो यह शाम करेगा भाई ऐसे पूतर उठाओ तो इसका वजन कितना होगा अंदाजा या मैंने को तराज लगा रहा रहा है यह बड़े बड़े उस्ताद लोग यह बड़े शोकिन वाज लोग ऐसा क्यों कहते हैं कि यह इसमें कुछता हूं क्या वह बदाम भी तोल के खिलात तो बदाम का वजन इतना हो आए तो यह दोस्तों देखो यह सरसर सीधी सी बात है यार कि कबुत्तर बाजी अंदी है भाई आपको अंदकार से बाहर निकालने वाला कबुत्तर जिलिजान चैनल बहुसी बातों से हमने लोगों की परदा हटाया कि यह बिर्वाइब भेडर रिवास घया कुल्स जौन सा अधा कि इस घुल उधा लिकी संसे में बिरीडर रिंग उम्दफ को श्केल पर प्राजब की विध. प 2चे के पाते में इसी पे मैंना दोस्तों के साल पहले तक्रीब wrthe hai यहां था कोई बिरिडर रिंग नहीं होता है कि अगर बिरिडर रिंग होता तो दूसरे बना मलवय नहीं तो अब प्रोश करके बनाया जा रहे हैं यह जो मलवय बढ़िया कुपतर होते हैं मलवयों में बहुत कम यह मिलेगा आपको देखने के लिए छत्री वाले होते तो उन नहीं दिख पाएगी नहीं दिख पाएगी इसमें कि कबूतर बहुत ही शांदार है बहुत ही लाजवाब है फिर यह नावित भाई का कमेंट कि इमरान भाई बिरिडर कबूतर का वजन कितना होना चाहिए तो आप ऐसे बरो भाई है जो लोग आपको इस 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 बताते है वहां आप तराजू लेकर पहुंच जाए कंड़ा अरे सामने आओ भाई सामने आओ तो इतने इतने कांटे पर जो इंटरलाक मिशीन के जो आपते हैं अरे सुनियार वाला कंड़ा हो गया सब्सक्राइं कर दो सब्सक्राइब यहीं है यहां दिमाग में डाले ना इम्रान यह आपका इम्राइन भाई हमेशा एसी बातों पर परदा अटाता है जिसे आपको अंधकार में रखाजाता है कबूतर अपनी नसल का कोई सा भी हो कोई भी हर नसल का कबूतर का वजन आपको अलग मिलेगा वजूद अलग मिलेगा डाल चाल अलग है जब उसका डाल चाल अलग है दोस्तों में वजन भी आपको अलग मिलेगा किसी में सो ग्राम जागा किसी में सो ग्राम कम यह नहीं कि ए हर नसल में कबुतर दोस्तों नसल के हिसाब से उनमें वजन ऊपर नीचे है ठीक है ना अब यह तो नहीं अब हर बंदा कहा ने जी वह तो यूटूब पर नहीं कहा उस्ताद ने जी वजन कबुतर में अगर 200-300 ग्राम का है तो वह उड़ेगा भी और बच्चे भी अच्छे अगर उड़ान में लाना तो उसका वजन इतना होगा तो वह इतने पाल लेगा है ऐसा अपुछ निया दोस्तों पोल में लाक है तोकी एक बात यहां माइड में बढालना बरावा हो चैश्टुस की इस तरह बढ़ी भी हो उसके ऐसे तुकावा ना हो मुकम्मल उसका बदन सही होना चाहिए कोई बीमारी में कोई वारस में नी होना चाहिए ठीक है ना वह उड़ेगा भी बच्चे भी पालेगा बागी वजण नहीं होतना भाई कि इतना वज़न हो वे एकी नसल के तो उन्होंने काटा करके रख लिया हुआ कि हाँ देखो जी मेरे जी 300 क्राम के कबुत्तर है जी सारे बीडर है बच्चे पाल रहे ऐसा कुछ भी नहीं है सब बेवकुप ही आली बात नहीं है यह सारी कबुत्तर किसी भी नसल का हो आप रहे सबसे हेवी वज़न होता है सब्सक्या उसको मुझ भी और अब लिए अगर अगर उसका वे nhấtे कल में अग्す ज강 मिलेगा तो आदा किलो होगा तब ही लेंगे वरना ना लेंगे है हर नसल में अलग अलग होता है कहना मतलब यह है अल्ला ताला ने जो भी पक्षी जो भी कबूत्तर जो भी नसले यह बनाई है ठीक है उनके बदन के वजूद के इसाफ़ से ना दोस्तों उनका बदन आप भरावा देखो मजबूत है हलका तो नहीं है बस वो ओके है बागी उड़ान उड़ान में वजन कोई माइनी नी रखता कि आपको की जीतना वजन होना चाहिए ऐसा कुछ नहीं है उड़ान में भी उसका बदन मुकमल होना चाहिए करो अगर उड़ाओ उड़ाओ उड़ान वाले कुछ नहीं चाहिए उड़ान वाले कुछ वर कितना वजन होना चाहिए आप खाली उतना वजन करकरके कुछ रहलो उड़ जांगे है मैं थोड़ी सी मजाग कर रहा हूं आप ऐसे करें उन उस्तादों के पास जाए उनसे पूछे उड़ने वाले कुपतर का कितना वजन होना चाहिए आप एक कंड़ा की तराजू ले ले और मनोज भाई जैसे कुपतर सेल करते हैं आपके एरिये में कोई सेल करता हो तो महां जा है यूटूब का घोचा है लोग बनाने वाले बहुत मैठे हैं बसको मैं का साधन बना रहा है लोगों ने अफवाय भिला रखी है बाते भिला रखी है डायालोग बाजी कर रखी कि किसी तरह गर्रहा को खेषे उनका उलू बनाया जाए अब ये अमरान बेठा है मैं अमरान को हर रोज बिला लूँ यहां पर यह दो जोड़े दिखा दे बीजे दे बेचनी है मैंने अब यहां इसे जोड़े हैं अगर हम उन्हें उठा के दिखा देना कोई पेल नहीं कर सकता हूं और यह कही साल से बस सपना देखने हैं कि मैं भी यहां पर एक सैट अप बनाओ देखो अधर को कि मैं दिखा देता दो को वह कमरे में अंदर नीचे जो दिख रहा हूँ दरवाजा वहां कि मैं भी एक सैट अप बनाओ जोड़ वालों का इनका यह नहीं कमज़ें 25 जोड़े कर लिए 75 लाजवाब काल दिखे कि मैं भी इनके बच्चे करा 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 के बच्चे बेच्चे कि मैं अपना नाम करूंगा पर आल इंडिया में हमारा नाम चलेगा आज के बच्चे उड़ेंगे मगर भाई कर नहीं बारा पासली क्या दिखाता है आते हैं बंदे जो जोड़े की सैटिंग अंदर करने की सोचता बंदा पैसे दे कर ले जाता है काफी जोड़े कम भी कर यह डिल को पूटरीद कर दिखे ना तो वह गुरों Ha barbecue बंदा जवरदस्ति ले गया जाते इस में पहुत्रिय में पहतरी लगे हुए तो थो जोड़े वूंगी बात करा है हैं dalla μεत्तो सब्सक्राइब के कजिफ सेन सब्सक्राइए उड़ान के टेमपस उनके कस बने होने चाहिए खुराब होनी चाहिए उड़ाएगा बच्ची भी अच्छे पाने ठीके दोस्तों वीडियो कैसे लगे कमेंट करके जुरूर बताना और आगे को शेयर करतेना ताकि लोग बाग ताजू करंडा ले आए और पता करें फोन साउड़ेगा ठीके दोस्तों अल्वाब आपिए